Hello everyone, how you all. So last twenty days रह गए हमारे RBI assistant prelims exam के लिए। सो I thought एक वीडियो बनाना चाहिए जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि लास्ट ट्वेंटी डेज में हमें क्या हमारी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए ताकि हम प्रीलिम्स में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। सो, सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है हमारे प्रीलिम्स के लिए, वो होगा हमारे मॉक टेस्ट। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एंड मैं खुद भी वही इम्प्लीमेंट करने वाला हूँ कि हम दो मॉक टेस्ट डेली करेंगे, एक मॉर्निंग में, एक, एक, एक इवनिंग में, एंड उनको, उनका एनालिसिस करेंगे। सो, दो मॉक टेस्ट प्रीलिम्स के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे हमारे लास्ट ट्वेंटी डेज के लिए। ज़रूर कहा जाता है कि आप जो है मेंस की प्रिपरेशन भी साथ लेके चलिए, but last fifteen to twenty days में आप बिल्कुल सोनली प्रीलिम्स के लिए दे सकते हैं, because जो RBI Assistant का सारा सारा खेल है वो प्रीलिम्स का ही है। प्रीलिम्स में सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाती है एंड अगर आप प्रीलिम्स के लिए कर लेंगे तो आपके काफ़ी चांसेस बन जाएंगे मेंस के लिए। सो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रीलिम्स ही है। सो हम मेंस को थोड़ा सा बैक, बैक रखेंगे एंड यहाँ पे मॉक्स देंगे दिन के दो। सेकंड चीज़ जो हम करेंगे वो है CURRENT AFFAIRS को हम लेके चल सकते हैं। CURRENT AFFAIRS में because काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं, नहीं लगता है, बीस से पच्चीस मिनट ही लगता है अगर आप थोड़ा सा एक्सटेंसिव पढ़ेंगे तब भी। तो मॉर्निंग में आप या इवनिंग में जैसे भी आप करते हो, अ, CURRENT AFFAIRS आप कर सकते हो डेली के। एंड लास्ट एक वीक जैसे कि मान लीजिए ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन को अगर एग्जाम है तो आप ट्वेंटी ऑफ मार्च तक कर सकते हो CURRENT AFFAIRS and उसके एक हफ्ते से पहले आप छोड़ सकते हो। तो आप सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स करना। तो CURRENT AFFAIRS दूसरी चीज़ हम, हमें करते रहनी है। तीसरी चीज़ जो है, जब हम एनालिसिस करते हैं चीज़ों का, जब हम मॉक्स देते हैं उसका एनालिसिस करते हैं, तो काफ़ी लोगों को इंग्लिश में एक्यूरेसी प्रॉब्लम आती है और काफ़ी लोगों को आरसी में उसमें प्रॉब्लम आती है। वैसे तो इसका एग्जाम का लेवल थोड़ा ईजी है, बट फिर भी अगर प्रॉब्लम आपको आती है तो आप कर सकते हैं एडिटोरियल पार्ट्स। एडिटोरियल आपको बहुत ही ईजीली टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाते हैं। सभी जो टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया या इंडियन एक्सप्रेस हो गया या जितने भी अच्छे अच्छे न्यूज़पेपर्स हैं उनके एडिटोरियल्स कंबाइंड फॉर्म में आपको मिल जाते हैं। अगर आपको टेलीग्राम पे नहीं भी जाना है तो आप गूगल से आप एडिटोरियल्स डाउनलोड कर सकते हैं एंड वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। एडिटोरियल के काफ़ी सारे फायदे हैं, आपकी रीडिंग की स्पीड बढ़ती है, आपका जो है कॉन्फिडेंस बढ़ता है पैराग्राफ पढ़ने में, वोकेबलरी एंड आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है सेंटेंस की वो भी बढ़ती है। तो ये तीन चीज़ें आप अभी कर सकते हैं। Then कई सेक्शंस होते हैं, जैसे कि किसी का सेक्शन कोई वीक होता है, किसी का मैथ्स वीक होता है, किसी का दूसरा किस, कोई और सेक्शन वीक होता है। तो उसके लिए काफ़ी लोग पूछते हैं कि क्या करना चाहिए, तो उसके लिए आप सेक्शन मॉक दे सकते हैं। सेक्शन मॉक टेक्स्ट बुक पे काफ़ी सारे अवेलेबल है, प्रैक्टिस मॉक पे नहीं है, अ, तो आप टेक्स्ट बुक के उससे यूज़ कर सकते हैं या फिर आपके पास जो भी, अ, टेस्ट सीरीज है आप उससे कर सकते हैं। सेक्शन मॉक्स के काफ़ी सारे फायदे हैं because around twenty minutes में आप कर सकते हैं अटेम्प्ट एंड एक ही दिन में आप चार से पाँच सेक्शन मॉक्स कर सकते हैं। उससे आपकी जो है स्पीड काफ़ी इंप्रूव होती है एंड आप जो सेक्शन आपका वीक है आप सिर्फ उसी पे फोकस करते हैं तो आपको ज़्यादा पता चलता है कि आपके कौन सा एरिया वीक है। जैसे अगर किसी का मैथ्स वीक है तो आप मैथ्स के चार से पाँच सेक्शन मॉक्स ला के देखिए तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि आपके अर्थमेटिक में प्रॉब्लम है या आपके डीआई में प्रॉब्लम है, तो वो जो है आप प्रॉब्लम्स को इजीली कॉम्प्रीहेंड कर सकते हैं एंड आप सोल्यूशन की तरफ और बेहतर तरीके से जा सकते हैं।
तो जो मेंस के मॉक वगैरह मैं इस टाइम पे आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, बिकॉज लास्ट ट्वेंटी डेज पे आपका जो माइंडसेट रहना चाहिए सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स का रहना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। बिकॉज मेंस के लिए कहीं ना कहीं हमने थोड़ी बहुत पहले से प्रिपरेशन करी है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही छोड़ दिया है। एंड RBI Assistant का जैसे कि हमने बताया कि प्रीलिम्स का ही सारा मेन खेल है, तो हम मेंस को थोड़ा सा साइड रखेंगे and last twenty days, last fifteen days में सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स के मॉक्स ही देते रहेंगे एंड थोड़ी बहुत जीके करेंगे, हाफ एन आवर उसका दे सकते हो आप, एडिटोरियल्स कर सकते हो एंड सेक्शन मॉक दे सकते हो। तो डेली के दो आपके जो है RBI Assistant के मॉक्स हो सकते हैं एंड सेक्शन मॉक्स हो सकते हैं। तो आपको जो है उसी मॉक्स के पैटर्न में आपको जाना है, तो आपको थोड़ा सा आइडिया चलता रहेगा एंड आप थोड़े हैबिचुअल हो जाओगे इस एग्जाम के लिए। देन जो है करंट अफेयर्स पार्ट है वो बाकी एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको करते रहना ज़रूरी है। तो आई थिंक यही मेरा लास्ट का ट्वेंटी डेज का प्लान होने वाला है कि मैं मॉक्स काफ़ी सारे देने वाला हूँ, जितने भी मेरे पास अवेलेबल है, ग्रेड अप के, प्रैक्टिस मॉक के, टेक्स्ट बुक के, जितने भी अवेलेबल हैं मैं उनको देने वाला हूँ। एंड आप भी जो है मॉक्स देते रहिए, आपकी जो मिस्टेक्स आती रहेंगी आप उनको जो है इम्प्रूव करते रहिए। एंड जो भी आप मैं मॉक्स दूंगा उसका मैं आपको SCORECARD एनालिसिस शेयर कर दूंगा, तो आप भी उसके साथ जुड़ सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही था, अगली वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम कुछ और बेहतर शेयर करेंगे। चलो ओके, गुड बाय।